नमस्कार व्यूअर्स, Palko Ki Chaav सीजन टू में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब अंशुमान नंदन को समझा देता है कि बस एक दिन के अंदर 24 घंटे के अंदर मैं तुम दोनों को एक करके रहूंगा, पूरे परिवार को मना लूंगा नंदन। लेकिन नंदन जानता है कि ये परिवार अंशुमान की बात नहीं मानने वाला है, क्योंकि ये रिश्ते को कभी भी नहीं अपनाने वाले हैं। तो वहाँ पर सुमन आ जाती है नंदन से मिलने, जहाँ पर नंदन बोल देता है कि तुम्हें मेरी बात माननी होगी सुमन, नहीं तो मैं हमेशा के लिए चला जाऊंगा, कभी भी तुम्हें ये नंदन दिखाई नहीं देगा। तो वहाँ पर बोल देता है कि ये परिवार हमें कभी भी नहीं अपनाएगा, मतलब हमारे रिश्ते को नहीं अपनाएगा, हम दोनों को कभी भी एक नहीं होने देंगे, तो हमें भागकर शादी करनी होगी, वरना ये परिवार हम दोनों की शादी कभी नहीं होने देगा। तो वहाँ पर सुमन मना कर रही होती, बोल देती है कि हम परिवार को धोखा नहीं दे सकते हैं। तो वहाँ पर नंदन बोल देता है ठीक है सुमन, तुम्हें फैसला लेना होगा। जहाँ पर सुमन चल देती है नंदन के साथ। लेकिन अब सबसे बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलेगा, जहाँ पर कुछ गुंडे आ जाते हैं, सुमन को घेर लेते हैं, तो वहाँ पर उसे पकड़ लिया जाता है। तो देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि क्या समय रहते इन गुंडों के बीच घिरी सुमन को नंदन बचा पाएगा। दूसरी ओर सुमन के साथ घटने वाली एक बहुत बड़ी घटना, जहां पर उसे किडनैप करने की कोशिश करेगा कोई, उसे मारने की कोशिश करेगा, क्या समय रहते अंशुमान और नंदन कर पाएंगे सुमन की रक्षा।